कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को बदनाम करने के लिए सरकार राजनीतिक द्वेष के चलते कार्रवाई कर रही है। इस समय मेरे साथ हैं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मीडिया सलाहकार रहे केवल ढींगड़ा। इनसे जानते हैं कि वो ये आरोप किस आधार पर लगा रहे हैं। जी ढींगड़ा जी।
देखिए, ये सरकार राजनीतिक द्वेष के कारण और षड्यंत्र करके ये इस तरह के काम कर रही है। जैसे कि 2017 में कोर्ट ने ये कहा कि कार्रवाई हो, लेकिन एक आईएएस अफसर को जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के पद पर है उसके खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई और वो एडिशनल सेक्रेटरी के पद पर ही है और उसके खिलाफ ना तो मोदी जी ने सेंटर की सरकार ने कार्रवाई की, ना ही खट्टर सरकार ने कार्रवाई की। पहले उनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए थी, या उनको बर्खास्त करना चाहिए था या उनको सस्पेंड करना चाहिए था, लेकिन अब चुनाव नजदीक आ गए, इसलिए यह सरकार राजनीतिक द्वेष और षड्यंत्र करके जो है हुड्डा साहब को टारगेट करके ये जो है सीबीआई की रेड्स करके कार्रवाई कर रही है। जहां जहां तक कि इनको ये समझना चाहिए कि अब चुनाव नजदीक है तो उस अधिकारी को या तो सस्पेंड करते या उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करते, फिर जो है निष्पक्ष कार्रवाई होती, लेकिन ये सरकार जानबूझ के कार्रवाई कर रही है।
ढींगड़ा जी, आपको लगता नहीं कि सीबीआई निष्पक्ष जांच कर रही है, क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, वो भी सीबीआई जांच में विश्वास करते थे?
देखिए, बिल्कुल हुड्डा साहब ने सारी न्यायिक जांच को बिल्कुल वो किया है और जिसमें जिस भी न्यायिक जांच की बात हुई, हुड्डा साहब ने बिल्कुल निष्पक्ष तौर पे जितनी उन्होंने एजेंसी ने कार्रवाई की करने की बात की, सभी चीज के लिए सहयोग किया है और हमेशा करते रहेंगे। न्यायालय का भी सहयोग करते हैं और करते रहेंगे। लेकिन ये सिर्फ जो है सारा का सारा बीजेपी का राजनीतिक षड्यंत्र है जो इस समय चुनाव नजदीक होने के कारण कार्रवाई जो है बढ़ा रहे हैं और कर रहे हैं।
ढींगड़ा जी, कांग्रेस का अगला कदम क्या होगा?
देखिए, ये मामला सारा हम लोगों के बीच में लेके जाएंगे और हम ये भी मांग करेंगे कि सरकार जो है उस अधिकारी को या तो सस्पेंड करे या बर्खास्त करे, और ये मामला हम लोगों के बीच में लेके जाएंगे और लोगों के भी, लोग ही इसका फैसला करेंगे।
ये थे मेरे साथ पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मीडिया सलाहकार रहे केवल ढींगड़ा। इन्होंने आरोप लगाया है कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को बदनाम करने के लिए सीबीआई उन पर कार्रवाई कर रही है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि ना तो केंद्र की मोदी सरकार और ना ही प्रदेश की खट्टर सरकार ने आईएएस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की है। वहीं इन्होंने केंद्र की मोदी सरकार और राज्य की खट्टर सरकार से मांग की है कि जिस अधिकारी का इसमें नाम आ रहा है उसको या तो सस्पेंड किया जाए या बर्खास्त किया जाए। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।